Hello everyone, welcome back to Eklavya study point. आज हम क्लास टेंथ की हिंदी बुक Kshitij से Utsah Aur At Nahi Rahi Hai की व्याख्या को देखने जा रहे हैं। ये जो है हमारा Chapter 5 है और इस चैप्टर के कवि हैं SURYAKANT TRIPATHI NIRALA जी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आज हम देखेंगे कवि का परिचय। तो इस अध्याय के कवि हैं SURYAKANT TRIPATHI NIRALA जी, जिनका जन्म बंगाल में हुआ था महिषादल जगह के नाम पे, और सन 1899 में इनका जन्म हुआ था। पर ये मूलतः गाढ़ाकोला में के रहने वाले थे, जो कि उत्तर प्रदेश में एक जगह है, वहाँ के निवासी थे मूलतः। और जो निराला जी हैं वो उन्होंने औपचारिक शिक्षा सिर्फ नौवीं तक ही आ, मिली है उनको, और उन्हों उन्होंने ना स्वाध्याय किया है, यानी खुद से स्वयं अध्याय किया है। संस्कृत, बंगा, बांग्ला, अंग्रेजी और आदियों का आदि का जो ज्ञान उन्होंने अर्जित किया है स्वाध्याय से, मतलब खुद से पढ़ाई करके। पर जो औपचारिक शिक्षा है उन्होंने केवल नौवीं तक ही ली थी। और रामकृष्ण परमहंस और विवेकानंद की विचारधारा ने ना उन पर बहुत ही विशेष प्रभाव डाला था। और जो निराला जी हैं उनका पारिवारिक जीवन जो है वो बहुत दुखों और संघर्षों से भरा हुआ था। आत्मीय जनों के असामयिक निधन ने उन्हें भीतर तक तोड़ दिया था। जो उनके आत्मीय जन थे, प्रियजन जो थे, उनके जो अस असामयिक जो निधन थे, बिन समय से पहले जो निधन हो जाते हैं असामयिक, उन्होंने उनको भीतर तक तोड़ दिया था। साहित्यिक मोर्चे पर भी उन्होंने जो है ना अनवरत संघर्ष किया था, उन्होंने बहुत ही संघर्ष किया था और उनका सन 1961 में उनका देहांत हो गया था। तो आज की सबसे पहली पंक्ति है हमारी, बादल गरजो घेर घेर घोर गगन, धराधर ओ ललित ललित, काले घुंघराले बाल कल्पना कैसे पाले, विद्युत छवि उर्मे कवि नवजीवन वाले, ब्रज छिपा नूतन कविता फिर भर दो बादल गरजो। तो ये जो पंक्तियाँ हैं यहाँ पे यहाँ पे कवि कहना चाहते हैं, तो जो निराला जी यहाँ के कवि हैं वो कहना चाह रहे हैं कि उस समय का वर्णन बड़े ही सुंदर तरीके से करते हैं जब बारिश होने वाली होती है ना और पूरा आकाश क्या होता है एकदम नीला, गहरे गहरे काले काले बादल हो जाते हैं और काले काले जो नीला आकाश होता है वो पूरे पूरे गहरे काले बादलों से घिर जाता है और जो है बार बार बिजली चमकने लगती है। उस समय का वर्णन कर रहे हैं इन पंक्तियों में। और जो कवि हैं फिर वो बादलों को ना कहते हैं कि ज़ोर ज़ोर से गरजो, उन बादलों को आह्वान देते हैं कि तुम ज़ोर ज़ोर से गरजो। और वे बादलों से आह्वान करते हुए आगे कहते हैं, कि बादल तुम, तुम जो है ना बिल्कुल ज़ोरदार गर्जना करो, इतनी तेज़ गरजो, बहुत तेज़ कि आकाश को चारों तरफ से ना घेर लो। अब बादलों के जोरदार गर्जना करो, आकाश को चारों तरफ से घेर लो, यानी जो इस पूरे आकाश में जो है ना वो छा जाओ, पूरे आकाश में छा जाओ और फिर से ज़ोर से बरसो, बिल्कुल छा जाओ पूरे आकाश में और ज़ोर से बरसो, ऐसा कह रहे हैं बादलों को। और फिर कवि ने बादलों के सौंदर्य का वर्णन भी करा है और फिर उनकी तुलना जो है ना, उनकी तुलना किसी छोटे बच्चे की कल्पना से की है कि जिस प्रकार कोई छोटा सा बच्चा होता है उसकी कल्पना क्या होती है, पल पल में बदलती रहती है। अभी कुछ और देखा, अगले अगले टाइम में कुछ और कल्पना, तो जैसे उनकी कल्पना जो है बच्चों की वो बदलती रहती है, ठीक उसी प्रकार जो बादल है ना वो भी आकाश में हर पल अपना रूप बदलते रहते हैं। कवि आगे कहते हैं कि जो बिजली की जो असीम ऊर्जा है अपने हृदय में धारण करने वाले सुंदर काले घुंघराले बादल, तुम उस कवि की भांति हो जो एक नई कविता के को रचता है। तो यहाँ पे कवि आगे ना बादलों को कहते हैं कि तुम जो नए घुंघराले बादल हो ना, तुम बिल्कुल उनकी तरह हो जैसे कोई कवि होता है ना किसी नई कविता में अपनी रचना करता है, कोई नई कविता लिखता है तो उसमें कितनी अच्छी अच्छी रचना करता है, उसकी तरह हो। और फिर निराला जी बादलों को एक कवि के रूप में देखते हैं। यहाँ पे बादलों को निराला जी कवि के रूप में देखते हैं जो कि अपनी कविता से ना धरती को नवजीवन कर देता है। जैसे कवि होता है ना, कविता में नव नवजीवन डाल देता है, नया कविता लिखता है, तो वैसे ही जो बादलों को ना कवि के रूप में देखते हैं यहाँ पे जो हमारे कवि हैं। और वो कहते हैं कि जो जैसे कवि जो होता है वो कविता में जान डालता है, नवीनता लाता है, वैसे ही जो बादल हैं वो धरती में नवीनता लाएंगे। उसी प्रकार जो बादल है ना, उनके बरसने के साथ ही जो धरती पर नया जीवन शुरू होता है, पानी मिलने से बीज अंकुरित होते हैं और नए नए पौधे उगने शुरू हो जाते हैं। ठीक उसी प्रकार जैसे कि कवि नई कविता में जान डालता है, वैसे ही बादलों के जैसे ही बरसने के साथ पानी मिलता है धरती पर, तो सभी चीज़ों को नया जीवन मिल जाता है और जो धरती है वो हरी भरी होने लगती है। और इसलिए जो कवि है वो बादलों से कहते हैं कि तुम अपने हृदय में ब्रज के समान ऊर्जा, वज्र के समान ऊर्जा उत्पन्न कर, निराश जो हताश लोग हैं ना, इतनी ऊर्जा अपने वज्र के समान अपने अंदर लेकर आओ। बादलों कहते हैं कि जो निराश लोग हैं, जो हताश लोग हैं, उनके मन में भी एक नई आशा का संचार भर जाए, नई आशा का संचार भर दो निराश और हताश लोगों में। और फिर नेक्स्ट पंक्ति है हमारी, थे उन्मुन विकल विकल उन्मुन विश्व के निदाघ के सकल जन, आए अज्ञात दिशा में अनंत के घन तप्त धरा, जल से फिर शीतल कर दो बादल गरजो। इन पंक्तियों में कवि निराला जी ने तपती गर्मी से जो बेहाल लोग हैं उनके बारे में बताते हैं और कहते हैं कि जो विश्व के लोग हैं वो अत्यधिक गर्मी के कारण ना बहुत बेहाल हो गए हैं, व्याकुल हो गए हैं और अब उनका मन जो है सबका वो बिल्कुल बेचैन हो गया है।
फिर आगे कहते हैं कि कवि ने ना जो अज्ञात दिशा से आए हुए और पूरे आकाश पर जो छाए हुए घने काले बादल हैं उनसे आह्वान करते हैं और कहते हैं तुम घनघोर वर्षा करो, बहुत तेज घनघोर वर्षा करो, जो तपती धरती है ना उसको अपने जल से शीतल कर दो, क्योंकि चारों ओर लोग गर्मी से बेचैन हो गए हैं। तो इसलिए वो बादलों से कहते हैं कि तुम इतना घनघोर वर्षा करो कि जो तपती हुई गर्मी है उस वो तुम्हारे जल से शीतल हो जाए, और तुम जोरदार आवाज़ करो जिसके साथ और जोरदार आवाज़ करो और उसी के साथ गरजो ताकि लोगों के मन में ना नया उत्साह भर जाए। और धरती पर वर्षा हो जाने के बाद जो लोग भीषण गर्मी से राहत पाते हैं और उनका मन फिर से नए उत्साह और उमंग से भर जाता है। जैसे बहुत गर्मी होती है तो बारिश आती है तो सबको ऐसा लगता है ना बिल्कुल नया नया उमंग मिल जाता है, उत्साह आ जाता है लोगों के अंदर, तो ऐसा भर जाए। तो ऐसा कहते हैं वो बादलों के ऊपर एकदम घनघोर वर्षा करो, तपती वा तपती जो धरती है उसको शीतल कर दो, लोगों के अंदर नया उत्साह और उमंग भर जाएगा, जो भीषण गर्मी के कारण है उससे राहत मिल जाएगा। कभी यहाँ पे ये कहते हैं। फिर नेक्स्ट हमारी आ जाती है अट नहीं रही है की पंक्तियाँ। अट नहीं रही है आभा फागुन की, तनसट नहीं रही है, कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो, उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो, आँख हटाता हूँ तो हट नहीं रही है, पत्तों से लदी डाली कहीं हरी कहीं लाल कहीं पड़ी है, उर में मेमंद गंध पुष्पमाल, पाट पाट शोभा श्री पट नहीं रही है। इन पंक्तियों की अगर हम व्याख्या देखें तो इन पंक्तियों में जो कवि हैं उन्होंने फागुन मास की मनोहारी और मादक शोभा का सुंदर चित्रण किया है कि किस प्रकार फागुन मास में जो किस प्रकार चित्रण हो जाता है, फागुन मास में क्या क्या चीज़ें होती हैं उसका बड़े ही सुंदर तरीके से चित्रण किया है। इस कविता में जो कवि हैं उन्होंने बसंत ऋतु की सुंदरता का भी वर्णन किया है और वो बसंत ऋतु की सुंदरता का वर्णन करते हुए कहते हैं कि जैसे बसंत ऋतु का आगमन होता है वह हिंदी के फागुन महीने में होता है। जो हिंदी में जो फागुन महीना होता है उसमें बसंत ऋतु का आगमन होता है। तो ऐसे में जो फागुन की आभा है वो इतनी मनभावन हो जाती है कि वह ना कहीं समा नहीं पाती है। मतलब इतनी खूबसूरत, इतनी मनभावन, मन को भाने वाली हो जाती है कि वो कहीं समा ही नहीं पाती है। और जो प्रस्तुत पद्यांश है उसमें कवि ने ना फागुन मास की जो मनमोहक शोभा है उसका वर्णन करते हुए कहा है कि बसंत का जो महीना है हर घर खुशबू से भर देता है, क्योंकि नए नए फूल निकलते हैं, नए नए पत्ते निकलते हैं। तो इस वजह से क्या होता है कि हर तरफ, चारों तरफ हर घर यानी कि खुशबू भर जाता है जब बसंत आता है। और फिर ऐसा लगता है कि बसंत आसमान में उड़ने के लिए अपने पंख फड़फड़ा रहा है, जैसे कि अब वो उड़ जाएगा बसंत आसमान में, ऐसे पंख फड़फड़ा रहा है। कभी उस सौंदर्य से अपनी आँखों को हटाना चाहते हैं, पर लेकिन जो उनकी आँखें हैं वो हट ही नहीं रही होती, इतनी खूबसूरत होती हैं। जब बसंत आता है तो इतनी अच्छे से खुशबू आती है, पेड़ पौधे फूल निकलते हैं, तो इतनी सुंदरता मनमोहन हो जाती है कि कभी अपने आँखें हटाना चाहते हैं फिर भी वो आँखें नहीं हटा पाते हैं। फिर पेड़ों पर नए पत्ते निकल आ रहे हैं, आए हैं जो कई रंगों के हैं। कहीं पर कुछ पेड़ों के जो हैं, कुछ पेड़ जो हैं वो गले में लगता है कि भीनी भीनी खुशबू देने वाले हों, फूलों की माला लटकी हुई है, हर तरफ जो है सुंदरता बिखरी पड़ी है और वह इतनी अधिक है कि धरा पर समा ही नहीं रही है। मतलब इतनी ज़्यादा खूबसूरती हो गई है कि जो धरा है, धरती है, उस पर बिल्कुल समा ही नहीं रही है। ऐसा लग रहा है कि बस अब उड़ ही जाएगी धरती से, इतनी ज़्यादा खूबसूरती चारों ओर फैली हुई है। तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर आज का ख़त्म हो जाता है। अगर आपको कोई चीज़ पूछनी हो, कोई चीज़ समझ में ना आई हो तो do write in the comment section. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो do like, share and subscribe and thanks for watching.